Welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाला हूँ RG GL खाने का बहुत अच्छा तरीक़ा। जनाब, सबसे पहले मैं बता दूँ, मेरा नाम सज्जाद अंसारी है और मैं दिल्ली से हूँ। देखिए RG GL स्पाइरुलिना जो कोई भी इंसान सुबह खाता हो और उसके साथ हमें क्या खाना चाहिए, उन सब, उन शख्स को जिसकी कुव्वत बाह, मर्दानगी ताकत कमज़ोर हो या पेट में कब्ज़ गैस एसिडिटी बनता हो या फिर उसकी बॉडी में ज़्यादा ठंडापन हो, मतलब गर्मी ना हो, ऐसे मरीज़ को RG GL के साथ दो या तीन लहसुन है ना छील के उसको बारीक काट के धो के RG GL स्पाइरुलिना के साथ उसे खा लिया करो। ये मैं खुद तजर्बा किया हूँ पूरे लॉकडाउन में कि इससे तो आपका एक्स्ट्रा चर्बी पिघलेगा ही पिघलेगा, क्योंकि उधर स्पाइरुलिना भी है, फैट कम करता है, <clears throat> RG GL का एक अलग फ़ायदा है, ये लहसुन का भी अलग फ़ायदा हो गया, तो सारे मिल के बहुत अच्छा। तो ऐसे मरीज़ जो मैंने बताया आप खा सकते हो, कोई नुकसान नहीं है, बहुत फ़ायदेमंद है। और किसी को लहसुन सूट नहीं करता तो एक खाओ, दस पंद्रह दिन खाओ, थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, इंशाल्लाह फिर धीरे धीरे क्या होगा, नॉर्मल हो जाएगा। मैंने भी लहसुन जब शुरू किया था, एक दो दिन आ, मुझे चक्कर सा आया और पेट इतनी सफाई हुई यहाँ तक कि दो तीन दिन मेरे मैंने छोड़ा नहीं, मैं कहा अपने आप सही हो जाएगा। आंतों की सफाई हो गई, पेट हल्के हो गए और लॉकडाउन में हम काफ़ी पतले भी हो गए। सबको देख रहा था यार लॉकडाउन में तो मोटे हो रहे हैं, आप पतले हो गए। मैं कहा एक अपने ऊपर कुछ चीज़ें तजर्बा किया हूँ पूरी लॉकडाउन में, इसलिए मैं हल्का हो गया हूँ। अगर आपको भी हल्का होना है तो ये लो spirulina RG GL के साथ लहसुन यूज़ करो। आप फर्स्ट वाले दिन एक लहसुन, दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन, इस तरीके से जितना आप झेल सकते हो। चालीस तक जाना है। जैसे लकवा किसी को मार दिया है तो उनको ये डोज दिया जाए, चालीसवें दिन चालीस, उसके बाद आठ दिन बंद कर दो। क्या चीज़? लहसुन को। आठ दिन के बाद फिर उनतालीस से शुरू करो, उनतालीस, अड़तीस, सैंतीस, छत्तीस, इस तरीके से एक एक कम करते करते एक पे आ जाओ RG GL spirulina के साथ। और RG GL की स्पाइरुलिना का डोज क्या होगा? एक स्पाइरुलिना, एक आर जी, एक जी एल, और डोज हर हफ्ते बढ़ाना है RG GL का। कब तक? दस दस कैप्सूल तक, पाँच कैप्सूल तक जाते जाते उसकी बॉडी से टॉक्सिन निकलना शुरू हो जाता है। जब निकलना शुरू हो जाएगा डोज को वहीं रोक देना, ओके। और जब बिल्कुल कंप्लीट फिट हो जाओ तो डोज को कम करते करते एक आर जी एक जी एल पे ले आओ। अब पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना ला करे, एलिमेंट रिफ्लेक्शन आ जाए। अब पता कैसे चलेगा भाई? अगर आपको दमे की प्रॉब्लम की वजह से RG GL spirulina लहसुन वगैरह खा रहे हो तो ज़्यादा आपको छी खांसी होंगी, नाक से ज़्यादा पानी आ जाए, पानी जाएंगे, बलगम निकलेंगे, यही उसका निशानी है। जब तक अच्छी तरीके से सही ना हो जाए तब तक खाते पीते रहो, डोज बढ़ाते जाओ, ओके।
और किसी को घुटने के जोड़ों जोड़ों के दर्द की प्रॉब्लम से आर जी जी एल खा रहे हो <clears throat> तो उसका दर्द जब बढ़ने लग जाए तो समझ लेना एलिमेंट रिफ्लेक्शन यही है, टॉक्सिन निकलने का टाइम यही है। तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना, गर्म पानी, ओके। और गर्म पानी की जगह आप ऋषि गैनो टी का ही पानी पीना, गरम गरम, हर वक्त वही पानी पीना, ऋषि गैनो टी का गर्म पीना, ठंडा नहीं। और गैनो मसाज ऑयल मसाज करना, और उसके अंदर में एक ओलियरुमा ऑयल है उसको मिला के यूज़ करना, इससे जल्दी थोड़ा सा और आराम मिल जाता है। क्योंकि ओलियरुमा ऑयल आप यूँ ही खाली मंगा सकते हो और लगा सकते हो, इससे बहुत जल्दी आराम मिलता है। ये मेरा खुद का तजर्बा है। अच्छा, दूसरी बात, इसके अलावा किसी को और कोई समस्या है, जो जिस समस्या में है उस समस्या को और ये बढ़ाएगा शुरू में, मतलब हम इस लैंग्वेज में कह रहे हैं कि बढ़ाएगा, वो बढ़ा नहीं रहा है बल्कि वो उखाड़ रहा है, उखाड़ के फिर फेंकेगा वो। ओके, एक पेड़ ले लो, अगर पेड़ को हमें अगर जड़ से हमें वहाँ हटाना है तो जड़ उखाड़ना पड़ेगा। तो यही आर जी जी एल पहले जड़ों तक जाती है, जड़ों में जाके उखेड़ के सब फेंकती है। जब उखाड़ती है तो दर्द करती है, होती हमें, जब फेंकती हैं तो बलगम, लेटिंग, पेशाब, दस्त के रास्ते ये सब निकालती है। तो समझो वो फेंक रही है, उसमें हमें मदद करनी चाहिए, ना कि हमें डर जाना चाहिए क्या हो गया। नहीं, डरना नहीं है, कुछ दिन तक झेलो, कुछ दिन ही आपको झेलना है, उसके बाद हमेशा के लिए नहीं झेलना है। तो मुझे उम्मीद है अगर आप झेल लेते हैं तो पूरी ज़िंदगी आप मस्त रहोगे। जैसे मेरे घुटने में दर्द रहता था, कोहनी में दर्द रहता था, तो मैंने जब इस्तेमाल करना शुरू किया आर जी जी एल, तो मेरा ये समय और बढ़ने लगा। सर में भी प्रॉब्लम थी, दर्द वो भी बढ़ने लगा। मैंने कहा छोड़ूंगा नहीं, चाहे जो कुछ भी हो जाए। उसके बाद शुरू कर दिया मैंने, छोड़, खाते रहे खाते रहे, पंद्रह बीस दिन तक हमें प्रॉब्लम रही। रात को कई कई यानी सो नहीं पाते थे, सर को ज़मीन में रख के कपड़े से बांध के रखते थे ताकि आराम मिल जाए। इंग्लिश दवाइयों का भी सहारा लेता था, कुछ देर उससे भी आराम मिल जाता था। फिर वही हाल, जब सुबह मैं आर जी जी एल खाता तो जहाँ दर्द होता था वहीं पे जाके पाँच मिनट में अटैक करता वो, पाँच से हाँ पाँच मिनट अटैक करना शुरू करता, काम शुरू कर देता था। मुझे एहसास होने लग जाता था कि अच्छा ये काम शुरू कर दिया ऐसा, अब तो फिर हमारी हालत ख़राब। मगर मैं भी ज़िद्दी हूँ, छोड़ता नहीं मैं, जि, जिस चीज़ पे मैं आ जाता हूँ ना जड़ तक पहुँचाता हूँ। आज मैं देखूँ हमारे घुटने में दर्द नहीं होता, कोहनी में दर्द नहीं होता, सर में दर्द नहीं होता। ये मेरा खुद का तजर्बा है, टेस्टिमोनियल है, कोई क्लेम ना करे, ठीक है, पर्सनल टेस्टिमोनियल हमारा। तो हमारा मतलब कहने का आर जी जी एल इस तरीके से भी खा सकते हो, लहसुन के साथ भी। मगर जिसकी मिजाज में बहुत गर्मी है वो लहसुन को ना खाए।
लहसुन थोड़ा सा थोड़ा सा गर्म है, ज़्यादा नहीं है, मगर इंसान गर्म मिजाज वाले को थोड़ा सा भी अगर गर्मी मिल जाए तो और वो गर्म हो जाता है, इसलिए बेहतर है वो ये ना खाए। ओके, ट्राई करना चाहे ट्राई कर लो, अगर ज़्यादा गर्मी वगैरह लगने लग जाए छोड़ देना। ओके, आधी तो खा ही सकते हो, एक नहीं तो आधी बॉडी सूट कर जाएगा। बुढ़ापे में तो हर इंसान को खाना चाहिए। हमारे वाले साहब <clears throat> बहत्तर साल से ज़्यादा है, वो आज भी खेतों में जब लहसुन बोते हैं तो उसके पत्ते सुबह सुबह निकाल के और लाते हैं और रो, रोटी या चावल या फिर मुरमुरे के साथ वो खाते हैं। मैंने बचपन में पूछा था पिताजी से कि पिताजी आप लहसुन क्यों खाते इतना, पत्ते पत्ते की चटनी बना के खा लेते हैं, लहसुन यूँ ही खा लेते हैं। कह रहे बेटा इससे, अब मुझे समझ में आया जब मैंने अपने ऊपर आजमाया, इस लॉकडाउन में जब आजमाया तब मुझे पता चला। मैं कहा वो हो, बड़े बूढ़े जो कहते हैं वाकई में तजर्बे वाली बात कहते हैं, ओल्ड इज़ गोल्ड कहते हैं ना, बिल्कुल सही कहा किसी ने। तो बड़े बुज़ुर्गों के तजर्बे मानना चाहिए क्योंकि वो गलत नहीं कहते कभी भी। तो आज ही से आप भी लहसुन पर प्रयोग करना शुरू कर दें और बहुत सारे वायरस से लड़ने में भी मदद करती है लहसुन, इसलिए लहसुन सब्जी में भी खाएं और यूं ही भी खाएं। लहसुन का अचार तक मिलती है मार्केट में, आप लहसुन का अचार खाओ, क्या मस्त है। थैंक यू, शुक्रिया। मुझे उम्मीद है हमारी बात आपको समझ में आ गई होंगी। अगर मैं समझ में आ गई है तो मैं आपसे कहूँगा इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब किए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उन तमाम लोगों को शेयर कीजिए जो इस जानकारी को मिल जाने के बाद उसको लाभ पहुँचे। ठीक है, तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। शुक्रिया।